हेलो लर्नर्स, नमस्कार। मैं doctor Laxmi Narayan, associate professor of economics, government college Mahendragarh. आज आपके सामने प्रस्तुत हूँ माइक्रो इकोनॉमिक्स के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और रोचक टॉपिक Asymmetric Information या असममित सूचना के साथ, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं असममित सूचना का अर्थ, असममित सूचना के कुछ एग्जाम्पल्स के द्वारा असममित सूचना के अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि असममित सूचना के अलग अलग फॉर्म्स क्या क्या हो सकते हैं, जिसमें हम डिस्कस करेंगे मोरल हजार्ड या नैतिक संकट और एडवर्स सिलेक्शन या प्रतिकूल चयन के बारे में। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे Asymmetric Information किस तरीके से बाजार विफलता को जन्म देती है, तथा हम लास्ट में डिस्कस करेंगे कि Asymmetric Information के क्या इंप्लीकेशन हो सकते हैं। Asymmetric Information के मीनिंग को समझने के लिए हमें सबसे पहले सिमेट्रिक शब्द के मीनिंग को समझना जरूरी है, और इसके लिए हमारे पास ह्यूमन बॉडी से अच्छा कोई एग्जाम्पल नहीं है, मानव शरीर से अच्छा कोई एग्जाम्पल नहीं है, क्योंकि हमारा जो शरीर है वो सिमेट्रिक है। क्यों सिमेट्रिक है? इसका दो पक्ष होते हैं, दायां पक्ष और बायां पक्ष, जो एक दूसरे की कार्बन कॉपी है। जो दोनों हैं वो एक समान है देखने में, जैसे हमारे दो हाथ हैं या दो पैर हैं, यानी ह्यूमन बॉडी जो है वो सिमेट्रिक होती है। इसका अर्थ ये हुआ कि जो एक पक्ष के में जो चीज़ें हैं वो दूसरे पक्ष में भी हैं। इसी तरीके से अगर हम बाजार के Asymmetric Information को समझने का प्रयास करते हैं तो अगर बाजार के दो पक्ष, एक बायर और दूसरा सेलर, दोनों के पास जो इंफॉर्मेशन है वो एक समान ना हो, तब हम कहते हैं कि Asymmetric Information है दोनों के पास, या असममित, जिसको कई बार हम विषमत, विषम सूचना भी कह सकते हैं, यानी दोनों के पास जो सूचना है वो सम नहीं है। सम का अर्थ होता है समान, एक समान नहीं है, इसलिए इसको हम असममित सूचना कहते हैं। यानी दोनों पक्षों के पास सूचना है वो समान नहीं है, एक जैसी नहीं है, एक के पास ज्यादा है और दूसरे के पास कम है, तो वो असममित सूचना कहलाएगी। सूचना से हमारा यह अभिप्राय है कि जिस वस्तु के बारे में या जो ट्रांजैक्शन हमारा हो रहा है उसके गुण क्या हैं, उसकी प्रकृति क्या है, उसकी विशेषताएं क्या हैं, वो उस वस्तु की सूचना है। और ये सूचनाएँ दोनों पक्षों के पास अगर अलग-अलग हों तो हम कहते हैं कि ये Asymmetric Information है। ये जो Asymmetric Information है इसके फलस्वरूप बाजार विफल होता है। क्यों विफल होता है? क्योंकि बाजार के जो आउटकम है वो डिसाइड होते हैं प्राइस मैकेनिज्म के द्वारा, कीमत संयंत्र के द्वारा, और कीमत संयंत्र काम करता है डिमांड एंड सप्लाई की फोर्सेस पे। डिमांड जो है वो बायर की प्रेफरेंसेस को बताता है और सप्लाई जो है वो सेलर्स की प्रेफरेंसेस को बताती है। लेकिन बायर्स के पास उस वस्तु की इंफॉर्मेशन कुछ अलग होंगी और सेलर के पास इंफॉर्मेशन अलग होंगी। तो इसका अर्थ ये हुआ कि बायर का जो डिमांड कर्व है वो अलग इंफॉर्मेशन के आधार पर बनाया गया है और सप्लायर का जो सप्लाई कर्व है वो अलग इंफॉर्मेशन के आधार पर बनाया गया है। तो बाजार के द्वारा जो प्राइस और क्वांटिटी डिटरमाइन होगी वो लेस देन ऑप्टिमम होगी, यानी जो रिसोर्स एलोकेशन है वो ऑप्टिमम नहीं होगा। इसके कारण उस वस्तु का या तो ज़्यादा उत्पादन होगा या कम उत्पादन होगा जो ऑप्टिमम लेवल है उससे, या उस वस्तु की कीमत ज़्यादा होगी या कम होगी, और इन सब कारणों से बाजार विफलता उत्पन्न होगी। जो Asymmetric Information है वो बाजार विफलता को जन्म देगी। चलिए शुरू करते हैं और Asymmetric Information को हम डिटेल में जानने का प्रयास करते हैं। Asymmetric Information को समझने के लिए हमें पहले इकोनॉमिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन देखना जरूरी है। इकोनॉमिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन से हमारा अभिप्राय है कि बाजार के जो एजेंट्स हैं, जो कंज्यूमर्स होते हैं, प्रोड्यूसर्स होते हैं और ओनर्स ऑफ रिसोर्सेज होते हैं, हम ये मान के चलते हैं कि उन्हें बाजार परिस्थितियों का पूर्ण ज्ञान है, क्योंकि हम पूर्ण प्रतियोगिता की कल्पना करते हैं और पूर्ण प्रतियोगिता के अंतर्गत हम ये मान के चलते हैं कि जो कंज्यूमर, प्रोड्यूसर्स या ओनर ऑफ रिसोर्सेज हैं उन्हें बाजार स्थितियों का पूर्ण ज्ञान है, क्योंकि हम ये इकोनॉमिक्स में हम पहले से मान के चलते हैं कि जो एजेंट्स हैं वो रैशनल हैं, यानी कंज्यूमर, प्रोड्यूसर्स और ओनर ऑफ रिसोर्सेज हैं वो रैशनल हैं। हर समय रैशनल होने का मतलब है कि हर समय वो अपना जो भला है वो सोचते हैं और अपने आउटकम को वो मैक्सिमाइज करने का प्रयास करते हैं, और उन्हें जो बाजार की गतिविधि है, मैकेनिज्म ऑफ मार्केट है, उसके बारे में दे आर वेल इन्फॉर्म्ड, उन्हें ठीक से पता होता है कि बाजार किस तरीके से काम करता है, उसकी क्रियाविधि की उन्हें पूर्णतया सूचना होती है। ऐसा हम मान के चलते हैं कि पूर्ण प्रतियोगिता में जो एजेंट्स हैं उनको पूर्ण ज्ञान होता है, उनके पास सारी इंफॉर्मेशन होती हैं और ये इंफॉर्मेशन जो है ये ज़रूरी है बाजार के सफल होने के लिए। लेकिन 2001 में नोबेल प्राइज जो विजेता हैं स्टिग्लिट्ज, स्पेंस और एकरलोफ, उन्होंने इंफॉर्मेशन इकोनॉमिक्स के फील्ड में काम किया और ये एस्टेब्लिश किया इन तीनों अर्थशास्त्रियों ने कि जो इंफॉर्मेशन मार्केट में अवेलेबल होती है वो किसी भी हालत में कंप्लीट नहीं होती, पूर्ण ज्ञान या पूर्ण सूचना जो है वो उपलब्ध नहीं होती है। सूचनाएँ या तो इनकम्प्लीट होती हैं, अपूर्ण होती हैं, यानी जो बायर और सेलर हैं दोनों के पास उस वस्तु की जो पूरी सूचनाएँ हैं वो उपलब्ध नहीं होती, या दोषमुक्त होती हैं, फ्लॉड होती हैं। जो सूचनाएँ उपलब्ध हैं बायर और सेलर के पास वो सही नहीं है, गलत सूचनाएँ होती हैं, या वो एसिमेट्रिक हो सकती हैं, यानी एक पक्ष के पास ज़्यादा हो सकती हैं और दूसरे पक्ष के पास कम हो सकती हैं। तो ये जो तीनों अर्थशास्त्री थे इन्होंने इंफॉर्मेशन इकोनॉमिक्स के फील्ड में काम किया और ये एस्टेब्लिश किया, ये स्थापित कर दिया कि जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल है वास्तव में, जो सौदे होते हैं उनमें जो इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है वो कंप्लीट नहीं होती है, वो या तो इनकम्प्लीट होती है या फ्लॉड होती है या एसिमेट्रिक होती है। तो वास्तविक संसार में जो सूचनाएँ होती हैं वो पूर्ण सूचना उपलब्ध नहीं होती है, वो एसिमेट्रिक हो सकती है, इनकम्प्लीट हो सकती है और फ्लॉड हो सकती है। ऐसा इन अर्थशास्त्रियों ने एस्टेब्लिश किया। इससे पहले भी प्रोफेसर स्टिगलर ने इकोनॉमिक्स ऑफ इंफॉर्मेशन नाम से एक आर्टिकल पब्लिश किया था और उसमें उन्होंने जो इकोनॉमिक्स ऑफ सर्च है, इकोनॉमिक्स ऑफ सर्च की तरफ प्रोग्रेस की थी और एक अलग फील्ड स्थापित करने का प्रयास किया था। लेकिन इस लेक्चर में हम जो हमारा मेन फोकस रहेगा वो Asymmetric Information थ्योरी पर ही रहेगा। तो आइए हम समझने का प्रयास करते हैं कि Asymmetric Information क्या है। एसिमेट्रिक, जैसा कि मैंने पहले बताया था, एक ऐसी स्थिति है जहां पर एक पार्टी जो बायर या सेलर हो सकते हैं उसके पास ज़्यादा इंफॉर्मेशन है दूसरी पार्टी की अपेक्षा। किस चीज़ की इंफॉर्मेशन? उस वस्तु के बारे में जिस वस्तु का बायर और सेलर सौदा करने वाले हैं, उस वस्तु की प्रकृति, उस वस्तु के गुण, उस वस्तु की अन्य विशेषताओं के बारे में जो सूचना है वो एक पक्ष के पास ज़्यादा है और दूसरे पक्ष के पास कम है। तो फाइनली जो सौदा होगा, जो आउटकम होगा उस ट्रांजैक्शन का, उस पर ये जो सूचनाओं की एसिमेट्री है या अलग-अलग सूचनाओं की उपलब्धता है वो इफेक्ट करेगी, वो उनके सौदों को पर अपना जो है वो प्रभाव डालेगी, उसके परिणाम को प्रभावित करेगी। तो ये Asymmetric Information है। अब इस Asymmetric Information के कारण क्या होगा? अपॉर्चुनिज्म उत्पन्न होगी, यानी अवसरवाद की तरफ ले जाएगी। असमित जानकारी जो है वो एजेंट्स को अवसरवाद की ओर ले जाती है। क्यों ले जाती है? क्योंकि एक बंदे के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा है और दूसरे व्यक्ति के पास जो इंफॉर्मेशन है वो कम है। तो हर समय ज़्यादा सूचना जिस बंदे के पास है, जिस व्यक्ति के पास है, जिस एजेंट के पास है, वो कम सूचना वाले व्यक्ति से लाभ उठाने का प्रयास करता है। तो इसको हम अवसरवाद कहते हैं। इसलिए जो बाजार जो है वो विफल हो जाता है, क्योंकि अपॉर्चुनिटिज्म को जन्म देती है। जो एक पक्ष है जिसके पास ज़्यादा इंफॉर्मेशन है वो कम इंफॉर्मेशन वाले से लाभ उठाने का प्रयास करता है। वास्तव में साउंड इकोनॉमिक डिसीजंस के लिए हमें एक्यूरेट इंफॉर्मेशन होनी ज़रूरी है, यानी अगर हमें सही आर्थिक निर्णय लेने हैं तो जो सटीक जानकारी हमारे लिए ज़रूरी है, सही जानकारी ज़रूरी है। लेकिन क्योंकि सही जानकारी या एक पक्ष के पास ज़्यादा और दूसरे पक्ष के पास कम जानकारी होने के कारण मार्केट में इम्बैलेंसेस उत्पन्न होते हैं, जिसके कारण बाजार विफल हो जाता है। Asymmetric Information को हम जो कुछ एग्जाम्पल्स के द्वारा और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, तो उन एग्जाम्पल्स को हम दो भागों में बांट के डिस्कस करेंगे। पहला, जब सेलर्स के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा है बायर्स की बजाय, कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। पहला एग्जाम्पल हमारा हो सकता है owners of an old car knows more about it than the prospective buyer, यानी पुरानी कार को बेचने वाले के पास उस कार की इंफॉर्मेशन ज़्यादा होती है, उसे पता है कि उसकी कार ओवर हीट होती है कुछ किलोमीटर चलने के बाद, उसे पता है कि उसकी कार का एक्सीडेंट हुआ है या उसका जो इंजन है उस पर तीन चार बार काम किया जा चुका है या कोई दूसरा डिफेक्ट उसकी कार में है। पुरानी कार के मालिक को पता है, नई कार के मालिक को नहीं पता। इसका मतलब जब एक पुरानी कार के क्रेता और विक्रेता एक दूसरे से सौदा करेंगे, एक दूसरे से मिलेंगे जब वो मार्केट में, तो एक के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा होगी और दूसरे के पास इंफॉर्मेशन कम है। यहाँ पे सेलर के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा है और बायर के पास कम है, तो उसके फलस्वरूप जो है Asymmetric Information की समस्या उत्पन्न होगी और इस समस्या के कारण जो बाजार के आउटकम है वो लेस देन ऑप्टिमम होंगे। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं।
Stock brokers have more information than those who buy shares यानी जो स्टॉक ब्रोकर्स हैं, शेयर को बेचने वाले हैं, शेयर दलाल जो हैं, वो उनके पास इंफॉर्मेशन है, वो ज़्यादा होती है शेयर्स के बारे में, उनकी बजाय जो उसको खरीदने वाले हैं। यानी जो शेयर ब्रोकर्स हैं या शेयर के बेचने वाले हैं, उनको पता है कि इस शेयर की प्राइस अर्निंग रेशियो क्या है, उसकी प्राइस अर्निंग रेशियो की हिस्ट्री क्या रही है, उस फर्म के प्रोस्पेक्ट्स क्या हैं, फ्यूचर प्रोस्पेक्टस क्या हैं, उस फर्म के पोटेंशियल क्या हैं, या उस फर्म की कौन कौन सी वीकनेसेस हैं। हो सकता है कि उन्हें पता हो कि ये फर्म के प्रॉफिट्स बहुत तेज़ी से गिरने वाले हैं, तो उसके कारण जो बायर्स हैं उनके पास इंफॉर्मेशन कम होगी और सेलर्स के पास, जो स्टॉक ब्रोकर्स हैं, उनके पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा होती है। यहाँ पर भी इंफॉर्मेशन एसिमेट्री की इन्फॉर्म जो प्रॉब्लम है वो अराइज होगी और प्रॉब्लम ऑफ Asymmetric Information के कारण जो मार्केट है वो फेल हो जाएगा, यानी जो आउटकम होंगे वो लेस देन ऑप्टिमम होंगे। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, सेलर्स ऑफ ओल्ड प्रॉपर्टी, जो पुरानी संपत्ति है उसके जो बेचने वाले हैं उनके पास उस संपत्ति की सूचना ज़्यादा होती है और खरीदारों के पास कम होती है। अगर आप कोई पुराना मकान खरीदने जाते हैं तो आपके पास इंफॉर्मेशन कम होगी और जो पहले से उस मकान में रह रहा है, जो बेचने वाला है, उसके पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा है। उसे पता है कि कहाँ पर सीलन आती है, कौन-कौन से स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स हैं इस मकान में, या कौन-कौन सी कमी है जो उस मकान के रहने वालों को ज़्यादा पता होती है और पुरानी संपत्ति के खरीदने वाले के पास वो इन्फॉर्मेशन कम है। फिर से एक Asymmetric Information की समस्या जो है वो आएगी जब हम किसी ओल्ड प्रॉपर्टी को सेल करेंगे। इसी तरीके से a doctor knows more about medical services than a patient, यानी एक जो मरीज है उसकी तुलना में डॉक्टर के पास चिकित्सा सेवाओं के बारे में जानकारी जो अधिक होती है। उसे पता है कि ये बीमारी है तो कहाँ कहाँ किस तरीके से किन किन लाइन्स पे इसका इलाज हो सकता है, मरीज से ज़्यादा डॉक्टर को पता होता है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे Asymmetric Information के मार्केट्स में जब सेलर्स के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा थी और बायर के पास इंफॉर्मेशन कम है। इसके विपरीत जब बायर्स के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा हो और सेलर के पास इंफॉर्मेशन कम हो तो उस कंडीशन, एक ऐसा एग्जाम्पल भी हो सकता है कि जब बायर के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा है और सेलर के पास इंफॉर्मेशन कम है। इसका एक एग्जाम्पल हम ले सकते हैं इंश्योरेंस बायर, यानी एक इंश्योरेंस जो खरीदने वाला है वो अपने रिस्क के बारे में ज़्यादा जानता है। जो बीमा कंपनी जो उसके जोखिम को, उसके जो हेल्थ रिस्क को कवर करती है, उसके पास इंफॉर्मेशन जो है वो कम है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि एक पक्ष यानी जो खरीदने वाला है उसे अपने स्वास्थ्य के बारे में पहले से ज़्यादा है, ज़्यादा पता है। अगर मैं हेल्थ इंश्योरेंस की बात करूं तो उसको पता है कि मेरे हेल्थ की क्या-क्या प्रॉब्लम है, कौन-कौन सी मुझे बीमारियां हैं, लेकिन जो इंश्योरेंस फर्म जो उसको बीमा दे रही है उसके पास उसकी सूचना कम होती है। तो ये भी Asymmetric Information का एक एग्जाम्पल है बाजार में।
अब इस Asymmetric Information के इफेक्ट्स क्या होंगे, इसके प्रभाव क्या होंगे, क्या इफेक्ट होगा जब बाजार के एक पक्ष के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा है और दूसरे पक्ष के पास इंफॉर्मेशन कम है, तब क्या होगा। Asymmetric Information के कारण क्या होगा, मार्केट फेल होगा और इस मार्केट फेलियर के कारण क्या होगा, फर्मों का उत्पादन या तो बहुत ज़्यादा होगा या बहुत कम होगा, यानी प्रोडक्शन ऑफ फर्म में भी वेरी लो या और वेरी हाई, यानी जो ऑप्टिमम प्रोडक्शन है उसकी बजाय बहुत कम हो सकता है या बहुत ज़्यादा हो सकता है। इसी तरीके से जो बहुत ज़्यादा और बहुत कम होने के कारण जो स्क्रैच रिसोर्सेज हैं, जो दुर्लभ संसाधन है, उनका आवंटन जो है वो अकुशल होगा, वो कुशलतम आवंटन नहीं होगा। इसी तरीके से किसी वस्तु का जो प्राइस है वो या तो बहुत ज़्यादा हो सकता है या बहुत कम हो सकता है। The price of items may be very low और very high due to asymmetric information problem. इसी तरीके से जब इंफॉर्मेशन एसिमेट्री होगी, एक पक्ष के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा होंगी और दूसरे पक्ष के पास इंफॉर्मेशन कम होंगी, तो उसके कारण बाजार लुप्त भी हो सकते हैं, यानी वो बाजार समाप्त भी हो सकते हैं। तो ये कुछ इंप्लीकेशंस हैं, कुछ इफेक्ट्स हैं जो Asymmetric Information के फलस्वरूप होते हैं मार्केट के आउटकम पर। अब Asymmetric Information के कारण जो प्रॉब्लम उत्पन्न होती हैं वो होती हैं तीन, एक एडवर्स सिलेक्शन, दूसरा मोरल हजार्ड और तीसरा जो है प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम। यानी जो सूचना विषमता है, असममित सूचना है, उसके फलस्वरूप तीन प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न होती हैं जिनको हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। एडवर्स सिलेक्शन या प्रतिकूल चुनाव, मोरल हजार्ड या नैतिक संकट और प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम। इन तीनों को हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए पहले हम जानते हैं Asymmetric Information. एक इंफॉर्मेशन प्रॉब्लम उत्पन्न हुई। अब ये इंफॉर्मेशन प्रॉब्लम जो है ये सौदे से पहले भी हो सकती है और सौदे के बाद भी हो सकती है। अगर सौदे से पहले है, ट्रांजैक्शन से पहले है, तो वो एडवर्स सिलेक्शन को उत्पन्न, एडवर्स सिलेक्शन को जन्म देगी। यानी अगर सौदे से पहले एक पक्ष के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा है और दूसरे पक्ष के पास इंफॉर्मेशन कम है, तो जो सिलेक्शन होगा वो एडवर्स होगा, प्रतिकूल चुनाव की समस्या उत्पन्न होगी। इसके विपरीत अगर सौदे के बाद उसके जो इम्प्लीकेशंस हैं, जैसा कि हमने डॉक्टर और हेल्थ इंश्योरेंस के बारे में बात की थी, तो वहां पर क्या होगा, समस्या क्या उत्पन्न होगी, मोरल हजार्ड की समस्या उत्पन्न होगी। अगर सौदे से पहले इंफॉर्मेशन प्रॉब्लम के फलस्वरूप जो प्रॉब्लम होगी वो एडवर्स सिलेक्शन होगी, और सौदे के बाद अगर दिक्कत आती है तो वो हमारी नैतिक संकट या मोरल हजार्ड की समस्या उत्पन्न होगी। तो ये जो दोनों समस्याएँ हैं इसके कारण बाजार अपूर्णताएँ उत्पन्न होती हैं और बाजार विफलता उत्पन्न होती है। चलिए अब हम एडवर्स सिलेक्शन को डिस्कस करते हैं। एडवर्स सिलेक्शन से हमारा क्या अभिप्राय है?
Asymmetric Information के कारण हमने बताया कि एक ऐसी सिचुएशन है जब एक पार्टी के पास ज़्यादा इंफॉर्मेशन है और दूसरी पार्टी के पास कम इंफॉर्मेशन है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, इग्नोरेंट पार्टी जो है वो lack information when negotiating a instrument और डील। जब वो एक समझौता या सौदे पर बातचीत करती है, दोनों पक्ष जब एक दूसरे से बातचीत कर रहे होते हैं तो एक पक्ष के पास सूचनाओं का अभाव है और दूसरे के पास सूचनाएँ ज़्यादा हैं। उदाहरण के लिए जब लोग लाइफ इंश्योरेंस खरीदते हैं तो जो खरीदते हैं उनको अपनी हेल्थ के बारे में ज़्यादा पता होता है इंश्योरेंस कंपनी के अलावा। तो इसके कारण क्या होगा, जो इंश्योरेंस कंपनी जिन लोगों का चुनाव करेगी वो एकदम सही चुनाव नहीं हो पाएगा, तो इसलिए प्रतिकूल चुनाव की समस्या उत्पन्न होगी। अब प्रतिकूल चुनाव के कारण क्या होगा, एडवर्स सिलेक्शन के कारण क्या होगा, फिर से अवसरवाद या अपॉर्चुनिज्म को जन्म देगी जो एडवर्स सिलेक्शन की प्रॉब्लम है। और इसके कारण क्या होगा, जो मोर इन्फॉर्म्ड पर्सन है वो लेस इन्फॉर्म्ड पर्सन की तुलना में जो कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा हेल्थ इंश्योरेंस का फॉर एग्जांपल, वो ज़्यादा बेनिफिशियल कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा और इसके फलस्वरूप एक पार्टी जो है वो दूसरी पार्टी की हिडन करेक्टरिस्टिक्स के बारे में पूर्णतया नहीं जानती है। एडवर्स सिलेक्शन का मतलब है कि जो हिडन करेक्टरिस्टिक्स हैं उनके बारे में एक पार्टी इग्नोरेंट रहती है, जो हिडन उसकी जो छिपी हुई विशेषताएँ हैं उनके बारे में एक पक्ष जो है उसको जानकारी कम होती है, तो उसके कारण एडवर्स सिलेक्शन उत्पन्न होता है। एडवर्स सिलेक्शन को समझने के लिए प्रोफेसर एकरलफ ने 1970 में एक लेख लिखा था जिसको उसने द मार्केट फॉर लेमन्स, ये बहुत फेमस है, market for lemons, quality uncertainty and the market mechanism. इसमें उन्होंने जो सूचना विषमता है यानी असममित सूचना है उसके बारे में डिटेल में डिस्कस किया था। और प्रोफेसर एकरलोफ ने पुरानी कारों के उदाहरण के द्वारा, पुरानी कारों का एग्जाम्पल लेते हुए हमें समझाने का प्रयास किया था किस प्रकार से एडवर्स सिलेक्शन के कारण मार्केट फेल होता है। उनके अनुसार दो प्रकार की कारें हैं, एक अच्छी किस्म की जिसको उसने नाम दिया चेरीज प्रोफेसर एकरलफ ने, और दूसरी जो प्रकार की कारें हैं वो घटिया किस्म की हैं जिसका उन्होंने नाम दिया लेमन्स। अब मान लो जो अच्छी किस्म की कारें हैं उनके बेचने वाले उसको आ, कम से कम साठ हजार से कम में नहीं बेचना चाहते, और अच्छी कारों के बायर्स हैं वो उनके अस्सी हजार रुपये से ज़्यादा नहीं देना चाहते। इसका मतलब ये हुआ कि जो सौदा होगा अच्छी कारों का, अगर इंफॉर्मेशन एसिमेट्री नहीं हो तो साठ हज़ार से अस्सी हज़ार के बीच में होगा। दूसरी प्रकार की जो कारें हैं वो लेमन्स कार हैं यानी घटिया किस्म की कारें हैं, उसके सेलर जो हैं उन कारों को कम से कम तीस हज़ार से कम में नहीं बेचेंगे और बायर्स जो हैं उनको चालीस हज़ार से ज़्यादा में नहीं खरीदेंगे। तो यहाँ जो सौदा होगा वो तीस हज़ार और चालीस हज़ार के बीच होगा।
तो प्रोफेसर एकरलफ ने कहा कि दो प्रकार की कारें हैं, एक अच्छी किस्म की हैं और दूसरी घटिया किस्म की हैं। अच्छी किस्म की कारों को उन्होंने चेरीज कहा है, चेरीज एक फ्रूट होता है, लाल लाल आपने देखा होगा। दूसरी जो है घटिया किस्म की है, जिनको लेमन्स कहते हैं, नींबू, दोनों ही खट्टे होते हैं लेकिन एक बढ़िया क्वालिटी का होता है, चेरीज का प्राइस ज़्यादा होता है और लेमन्स का प्राइस कम होता है। तो दो प्रकार की कारों के माध्यम से प्रोफेसर एकरलफ ने हमें समझाने का प्रयास किया। अब उन्होंने कहा कि क्या कारों के खरीदार जो हैं इन दोनों कारों के अंतर को पहचान सकते हैं। उन्होंने क्वेश्चन पुटअप किया कि जो दो प्रकार की कारें हैं बाजार में, एक अच्छी किस्म की कारें हैं और दूसरी घटिया किस्म की कारें हैं, लेकिन क्या कारों के खरीदार इन दोनों कारों के अंतरों को पहचानते हैं? इसका आंसर हाँ भी हो सकता है और ना भी। यदि हाँ, तब तो कोई समस्या नहीं है, क्योंकि जो अच्छी किस्म के कारों के बायर्स हैं वो उनके साठ हज़ार से ज़्यादा में वो उसको खरीद सकते हैं, तब कोई समस्या उत्पन्न नहीं होगी, क्योंकि जो खरीद रहा है उसे पता है ये अच्छी किस्म की कार है। इसी तरीके से अगर घटिया किस्म की कार को खरीदने वाले को पता है कि ये घटिया किस्म की कार है तो वो उसके इसी हिसाब से प्राइस देगा। अगर इसका आंसर है ना, यानी कार के खरीदारों को इन दोनों कारों के अंतर का नहीं पता है, तब क्या होगा? यहां पे समस्या उत्पन्न होगी। तब किसी भी कार के लिए सबसे अधिक खरीदार क्या भुगतान करेगा, क्योंकि कार के खरीदने वाले को यह नहीं पता कि ये अच्छी कार है या बुरी कार है। बाजार में कुछ अच्छी कारें हैं, कुछ बुरी कार हैं। तो इसका अर्थ ये हुआ कि जब कार के बेचने वाले और सॉरी जो खरीदने वाले हैं वो उसको साठ हज़ार से ज़्यादा में नहीं खरीदेंगे, अच्छी कार समझ के नहीं खरीदेंगे, यानी इसकी जो एवरेजिंग हो जाएगी, जो सेलर प्राइस है इसकी एवरेज हो जाएगी, यानी एवरेज साठ प्लस तीन तीस को नब्बे हज़ार रुपये हो गए और उसकी एवरेज निकालेंगे तो पैंतालीस हज़ार हो गए। यानी जो कार को खरीदने वाले हैं वो उसको बेचने वाले हैं उनकी एवरेज पैंतालीस हज़ार है और खरीदने वालों की एवरेज जो है वो साठ हज़ार है, अस्सी प्लस चालीस एक सौ बीस। तो इस एवरेजिंग के कारण क्या होगा, जो प्राइस है वो पैंतालीस हज़ार से साठ हज़ार के बीच में होगा। ठीक है, पैंतालीस हज़ार से साठ हज़ार के बीच में कार के खरीदने वाला पे करना चाहेंगे। अब क्या इसका अर्थ क्या हुआ कि जो पैंतालीस से साठ हज़ार के बीच में एवरेजिंग के फलस्वरूप प्राइस डिटरमाइन होगा, लेकिन इस प्राइस पे जो अच्छी किस्म के सेलर हैं वो अपनी कारों को नहीं बेचने चाहेंगे, क्योंकि वो उनको मिनिमम साठ हज़ार रुपये चाहिए। साठ हज़ार से ऊपर में ही वो अपनी कारों को बेचेंगे जो अच्छी किस्म के कार का मालिक है। लेकिन एवरेजिंग के कारण अच्छी किस्म की जो कार है उसको बेचने वाले जो हैं वो मार्केट में नहीं आएंगे। इसके विपरीत जो घटिया किस्म की कार है, सेलर तीस हज़ार में बेचने के पैंतालीस से साठ हज़ार है ना, तो वहां पे उनको प्राइस ज़्यादा मिलेगा। तो इसका अर्थ ये होगा कि जो बुरी किस्म की कारें हैं वो अच्छी किस्म की कारों को मार्केट से बाहर कर देंगी। जैसे हमने ग्रेशम के रूल में पढ़ा था कि जो जब बुरी मुद्रा है वो अच्छी मुद्रा को मार्केट से बाहर कर देती है, तो इसी तरीके से जो बुरी कारें हैं, जो घटिया किस्म की कारें हैं, वो अच्छी किस्म की कारों को मार्केट से बाहर कर देंगी।
क्योंकि अच्छी किस्म के माल जो कारों के मालिक है वो घाटे में रहते हैं और वो अपनी कारों को नहीं बेच सकते। अब प्रोफेसर एकरलोफ के अनुसार क्योंकि इंफॉर्मेशन एसिमेट्री है, जिसके कारण जो पोटेंशियल कस्टमर्स हैं, खरीदने वाले हैं, उनके दिमाग में जो है एक सूचना विषमता जो है वो उत्पन्न हो जाएगी। Asymmetric Information उनके माइंड में आ जाएगी कि जो बाजार में कारें बिक रही हैं उन कारों में कुछ ना कुछ गलत है, इसलिए जो एवरेज प्राइस पे अपनी कारों को बेचने का प्रयास करेंगे। और इसी तरीके से जो लेमन्स हैं वो पोटेंशियल कस्टमर को ओल्ड कार मार्केट में, पुरानी कारों के जो बाजार में संभावित ग्राहकों के लिए वो एक लेमन कार को खरीद के ही खरीद, उसकी खरीदारी करेंगे, चाहे वो चेरी हो सकती है, यानी अच्छी कार हो सकती है, लेकिन फिर भी खरीदने वाले उसको खराब कार समझ के ही उसका प्राइस लगाएँगे। तो उसका रिजल्ट क्या होगा? जैसे कि यहाँ मात्र पचास हज़ार में खरीदने मनपसंद गाड़ी, लेकिन जो अच्छी कार है उसके जो बेचने वाले हैं वो साठ हज़ार से कम में नहीं बेचना चाहते, तो इसका मतलब अच्छी कारें जो है वो मार्केट से बाहर हो जाएँगी और बुरी कारें जो है वो मार्केट में रह जाएँगी। इसका, इसके फलस्वरूप जो हमारी समस्या है वो उत्पन्न होती है एडवर्स सिलेक्शन की, और एडवर्स सिलेक्शन के कारण जो मार्केट का साइज है वो घट जाता है और संभवतः वो समाप्त भी हो सकता है। तो प्रतिकूल चुनाव जो है वो बाजार के आकार को कम करता है और उसे समाप्त भी कर सकता है। अब हम आते हैं दूसरे टॉपिक पे जो है मोरल हजार्ड। मोरल हजार्ड क्या है? When an ignorant party in a transaction lack information about the performance of a previously agreed transaction. वहां हमने हिडन कैरेक्टरिस्टिक्स कहा था, यहां पे हिडन एक्शन है, ठीक है। यानी जब किसी सौदे में जो अज्ञानी पार्टी है, जिसके पास कम सूचना है, उसके पास पहले से जो सहमत सौदा हुआ है उसके परफॉर्मेंस से रिलेटेड मॉनिटरिंग का अभाव है, या अगर वो पार्टी उस सौदे की या जो हमने समझौता किया है उसकी अवहेलना करती है तो उसके पास उसको रिटेलिएट करने की एबिलिटी नहीं है, तो उस कंडीशन में मोरल हजार्ड की समस्या उत्पन्न होती है। इसको हम ब्रॉडली स्पीकिंग ये कह सकते हैं कि जब आ, किसी व्यक्ति के इंटेंशन या हिडन एक्शन की किसी एक पार्टी के पास ज़्यादा इंफॉर्मेशन होती है और दूसरी पार्टी के पास कम इंफॉर्मेशन होती है, तो उसके कारण मोरल हजार्ड की समस्या उत्पन्न होती है। इसको भी जब हम कुछ एग्जाम्पल देंगे तो हम बहुत अच्छी तरीके से समझ पाएंगे, क्योंकि मोरल हजार्ड भी एक अवसरवादिता, एक प्रकार की अवसरवादिता है जिसमें किसी अधिक जानकारी वाले व्यक्ति द्वारा कम सूचित व्यक्ति से लाभ उठाने के लिए एक गैर जिम्मेदार व्यवहार किया जा सकता है। उसके द्वारा ए, जो लेस इन्फॉर्म्ड पर्सन है उसके वो इरेस्पॉन्सिबल एक्शन जो मोर इन्फॉर्म्ड पर्सन है उससे देखने को मिल सकते हैं। हम इन उदाहरणों के द्वारा इसको बहुत अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। एक एम्प्लॉय जो है वो काम से अपना जी चुरा सकता है अगर उसका सुपरवाइजर उसे ठीक से सुपरवाइज नहीं करता है तो। मान लो मैंने एक चौकीदार रखा है और कहा है कि रात में आपको मेरे घर की चौकीदारी करनी है या मेरे खेत की देखभाल करनी है, और उसी हिसाब से मैं उसको सैलरी देता हूँ कि वो पूरी रात जगेगा और खेतों की देखभाल करेगा, लेकिन वास्तव में वो शाम होते ही सो जाता है और मैं देखने वहाँ जा, जा नहीं सकता हूँ। तो इसके कारण क्या होगा कि अगर कर्मचारी की निगरानी नहीं रख पाएँगे तो वो काम से जी चुरा सकता है या काम चोरी कर सकता है। इसी तरीके से अगर मैंने अपना हेल्थ इंश्योरेंस ले लिया तो मैं अपनी हेल्थ का ख्याल रखना बंद कर दूँगा। हिडन एक्शन है, जो हेल्थ इंश्योरेंस देने वाला है उसने ये नहीं सोचा था कि मैं हेल्थ इंश्योरेंस लेते ही अपनी हेल्थ के प्रति लापरवाह हो जाऊँगा, या मैंने एक्सीडेंट इंश्योरेंस लिया और हेलमेट पहनना बंद कर दिया, तो ये फिर से हिडन एक्शन है, क्योंकि बीमा कंपनी है उसको उसका नुकसान होगा अगर एक्सीडेंट्स ज़्यादा होंगे तो। तो ये जो है ये मोरल हजार्ड की प्रॉब्लम है जो उत्पन्न होती है हिडन एक्शन के कारण, छिपे हुए कार्यों के कारण, जिनकी ठीक से मॉनिटरिंग नहीं हो सकती और पकड़े जाने पर जिनको दंडित नहीं किया जा सकता। इसके फलस्वरूप मोरल हजार्ड की समस्या उत्पन्न हो सकती है। अब मोरल हजार्ड जो है वो हर समय हार्मफुल हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अगर कोई प्रेग्नेंट वुमन हेल्थ इंश्योरेंस लेती है तो वो क्या करेगी, डॉक्टर के पास बार बार जाएगी, ठीक है, तो उसके कारण जो बच्चा पैदा होगा या जो महिलाएँ हैं और शिशु हैं उनको लाभ मिलेगा। तो मोरल हजार्ड हर समय हानिकारक होना जरूरी नहीं है, लेकिन मोरल हजार्ड जो है वो बाजार विफलता को जन्म जरूर देता है। बाजार विफलता उत्पन्न होगी मोरल हजार्ड के कारण, हर समय उत्पन्न होगी। क्यों उत्पन्न होगी मोरल हजार्ड के कारण? मान लो जैसे मैंने हेलमेट का एग्जाम्पल दिया कि मैं हेलमेट पहनना बंद कर देता हूँ हेल्थ इंश्योरेंस के बाद, इसका रिजल्ट क्या होगा? जो बीमा कंपनी है उनको एक्सीडेंट ज़्यादा होंगे, एक्सीडेंट ज़्यादा होंगे तो बीमा कंपनी क्या करेंगी, उनको ज़्यादा मात्रा में एक्सीडेंट के लिए भुगतान करना पड़ेगा। एक्सीडेंट के लिए भुगतान ज़्यादा करना पड़ेगा तो बीमा कंपनी जो अपने प्रीमियम है, इंश्योरेंस करने के लिए हमें प्रीमियम देना पड़ता है, प्रीमियम की अमाउंट बढ़ा देगी और उसका रिजल्ट क्या होगा, लोग क्योंकि अब प्रीमियम के अमाउंट ज़्यादा है इसलिए लोग हेल्थ इंश्योरेंस कम खरीदेंगे, यानी जो मार्केट है वो फेल हो जाएगा मोरल हजार्ड के कारण। तो ये बेसिकली मोरल हजार्ड की समस्या है, ये भी बाजार विफलता को जन्म देती है। नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारी प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम। एक agent is hired by a principal to perform a task. एक एजेंट होता है, एक कार्यकर्ता होता है और उसे एक प्रिंसिपल जो है वो हायर करता है काम करने के लिए। किसी भी काम करने के लिए प्रिंसिपल जो है वो एक एजेंट को हायर करता है। अब जो एजेंट है, एजेंट जो है उसे पता है कि वो प्रिंसिपल ने जो उसको काम दिया है, जो कार्य जिस कार्य के लिए रखा है, उसको वो कितना करने वाला है।
उसको वो कितनी ईमानदारी से करने वाला है। एजेंट के पास प्राइवेट इंफॉर्मेशन है कॉन्ट्रैक्ट राइट करने से पहले, लेकिन जो प्रिंसिपल है उसके पास इंफॉर्मेशन नहीं है, तो एक इंफॉर्मेशन एसिमेट्री की समस्या उत्पन्न होगी। क्योंकि अगर किसी ने एजेंट ने मान लो एक प्रिंसिपल है, उसने किसी काम के लिए एक वर्कर रखा है, तो वर्कर को पता है कि उसकी कैपेबिलिटी क्या है, उसे कितना काम करना है, तो एक पक्ष के पास इंफॉर्मेशन ज़्यादा होगी और दूसरे पक्ष के पास इंफॉर्मेशन कम होगी। अब जो एजेंट है, प्रिंसिपल ने उसको इसलिए रखा है कि वो उसके प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करेगा, एजेंसी प्रॉब्लम जिसको हम कहते हैं। लेकिन क्योंकि जो एजेंट है वो प्रिंसिपल के प्रॉफिट को मैक्सिमाइज नहीं करता, वो अपनी यूटिलिटी को मैक्सिमाइज करने का प्रयास करता है। तो इसके फलस्वरूप दोनों प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न हो सकती हैं, एडवर्स सिलेक्शन भी हो सकता है और नैतिक संकट भी हो सकता है। एडवर्स सिलेक्शन कब होगा? जो प्रिंसिपल है उसने एजेंट को हायर किया, यानी एक प्रिंसिपल जो है जो नौकरी पर रख रहा है उसको एक आलसी कर्मचारी को नौकरी देनी पड़ सकती है, क्योंकि उसे नहीं पता था नौकरी पर रखने से पहले जब उसने एक साल का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया तब उसको नहीं पता था कि ये जो बंदा है जिससे वो कॉन्ट्रैक्ट साइन करता है वो बहुत आलसी है या बहुत ज़्यादा काम चुराता है। तो इसके कारण एडवर्स सिलेक्शन की प्रॉब्लम उत्पन्न हो सकती है प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम के कारण। इसी तरीके से जो एजेंसी प्रॉब्लम के कारण नैतिक संकट की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। नैतिक संकट जो हमने बताया कि जो एजेंट है, जो कार्य करता है, जो काम करने वाला है, जिसको प्रिंसिपल ने रखा हुआ है काम पे, वो अपने खुद के लाभ को अधिक करने का प्रयास करता है, अपने स्वयं के लाभ को अधिकतम करने का प्रयास करता है। उसके फलस्वरूप जैसे कंपनियाँ रखती हैं, मैनेजमेंट जो है वो जो मालिक हैं वो मैनेजमेंट को अलग से हायर करते हैं। अब मैनेजमेंट जो है वो मालिक या जो फर्म है उसके प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए अपनी खुद की यूटिलिटी को, खुद के प्रॉफिट्स को मैक्सिमाइज करने का प्रयास करता है, तो उसके कारण मोरल हजार्ड की समस्या जो है वो उत्पन्न हो जाती है। तो ये प्रिंसिपल एजेंट के एजेंट प्रॉब्लम के फलस्वरूप भी बाजार विफल हो सकता है। अब इन जो हमने Asymmetric Information डिस्कस की उसके इम्प्लीकेशन क्या है? उसके इम्प्लीकेशन एक हो सकते हैं कि जो खरीदने वाले हैं वो उत्पादन की गुणवत्ता का पहले से पता नहीं लगा सकते, उसको पहले से ज्ञात नहीं कर सकते। इसके बाद जैसा कि हमने लेमन प्रॉब्लम में डिस्कस किया था कि जो लो क्वालिटी प्रोडक्ट्स हैं, लेमन थे ना, जो खराब कारें थी, वो अच्छी क्वालिटी की कारों को मार्केट से बाहर निकाल सकती हैं, ये इसका एक इम्प्लीकेशन हो सकता है। तीसरा इम्प्लीकेशन ये हो सकता है कि क्योंकि लिमिटेड इंफॉर्मेशन है प्राइसेस के बारे में, जिसके फलस्वरूप जो मार्केट पावर है सेलर्स की वो बढ़ सकती है। ठीक है, इसी तरीके से लो क्वालिटी प्रोडक्ट्स जो हैं वो अपनी वस्तुओं को बेचने में ज़्यादा सफल होंगे उनकी बजाय जिनकी प्रोडक्ट की क्वालिटी बढ़िया है। तो ये भी एसिमेट्रिक जो इंफॉर्मेशन है उसके इम्प्लीकेशन हो सकते हैं। तो इसी तरीके से Asymmetric Information जो है वो बाजार में समझ, लेबर मार्केट में, श्रम बाजार में भी समस्याएँ उत्पन्न करता है। जैसे हमने एग्जांपल दिया था कि जो लेबर जो की जो डिमांड है वो लेस देन ऑप्टिमम हो सकती है। तो ये कुछ इम्प्लीकेशन है जो Asymmetric Information के फलस्वरूप बाजार में उत्पन्न होते हैं। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने डिस्कस किया Asymmetric Information क्या है, एडवर्स सिलेक्शन और मोरल हैजर्ड क्या है, किस तरीके से प्रिंसिपल एजेंट प्रॉब्लम बाजार विफलता को जन्म देती है। अब इसके बेसिस पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जो आपके सामने आप देख सकते हो। Asymmetric Information क्या है, एडवर्स सिलेक्शन और मोरल हैजार्ड में क्या अंतर है। एक क्वेश्चन ये हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन हो सकता है Asymmetric Information के क्या इंप्लीकेशंस हैं, एडवर्स सिलेक्शन किस तरीके से मार्केट फेलियर को जन्म देता है, मोरल हजार्ड से आप क्या समझते हैं और इसके फलस्वरूप मार्केट फेलियर क्यों हो सकता है। ये कुछ डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन बन सकते हैं। कुछ हम एमसीक्यू क्वेश्चन भी देखते हैं। पहला क्वेश्चन हो सकता है a situation where people have taken out insurance behave more recklessly as a result is known as, यानी इंश्योरेंस लेने के बाद पीपल जो है, लोग जो हैं वो ज़्यादा रेकलेसली ड्राइव करेंगे। ये किस चीज़ का एग्जाम्पल है? Moral hazard, asymmetric information, adverse selection और फ्रॉड। समझ गए आप, बिल्कुल सही। एक is correct answer, moral hazard, नैतिक संकट। नैतिक संकट बताया था ना मैंने कि हेल्थ इंश्योरेंस लेने के बाद हम हेलमेट लगाना बंद कर देते हैं, सॉरी हम अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना बंद कर देते हैं, या आ, हम जो है इंश्योरेंस लेने, एक्सीडेंट इंश्योरेंस लेने के बाद बिना हेलमेट के ड्राइव करने लग जाते हैं या केयरलेसली ड्राइव करने लग जाते हैं, तो वो नैतिक संकट को जन्म देता है। दूसरा, which of the following is a way to reduce adverse selection in the car market. हमने कार मार्केट दिया था ना, इसमें एडवर्स सिलेक्शन क्यों नहीं होगा, इसके कुछ तरीके हैं जो सुझाए, जो ऑप्शन बताए हमने, providing manufacturing warranties, dealer warranty और गुड रेपुटेशन। ये तीनों कारण हैं, ये ऑल ऑफ द अबव इसका करेक्ट आंसर होगा, जिसके फलस्वरूप एडवर्स सिलेक्शन की प्रॉब्लम जो है वो सोल्व हो सकती है। The fact that many companies employ supervisor to oversee the action of worker is a way to treat. बताया था ना हमने कि अगर मालिक जो प्रिंसिपल है वो अगर एजेंट के एक्शन को मॉनिटर नहीं कर सकता तो उसके कारण वो क्या रखता है, वो सुपरवाइजर रखता है। ठीक है, तो बहुत सारी कंपनियाँ जो हैं वो सुपरवाइजर इसलिए रखती हैं कि वो किस समस्या से बच सकें, moral hazard, free rider problem, law of diminishing returns और एडवर्स सिलेक्शन। बिल्कुल सही, इसका आंसर आएगा हमारा मोरल हजार्ड, ए जो है वो हमारी सही, सही आंसर होगा।
Correct answer would be A. अब चौथा क्वेश्चन हम देखते हैं MCQ, action taken by one party to a transaction that are different from what the other party expected at the time of transaction. जब सौदा हुआ तब एक पार्टी ने जो एक्सपेक्ट किया था और वास्तव में जो दूसरी पार्टी है उसके जो एक्शन है उससे अपोजिट हो, तो ये कौन सी समस्या है? Adverse selection, moral hazard, cost problem और विनर कर्स। ये भी मोरल हजार्ड है। मोरल हजार्ड के कारण क्या है, नैतिक संकट के कारण क्या है कि एक पार्टी जो सौदे से पहले जो उसका एक्सपेक्टेड बिहेवियर था उससे अलग बिहेव करती है तो वो मोरल हजार्ड होगा। ये कुछ एमसीक्यू क्वेश्चंस थे और आज के इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। आपके धैर्यपूर्वक सुनने के लिए धन्यवाद।